So guys, welcome back. Let's start one of the most important topic of our CA Foundation syllabus, that is partnership account. ये टॉपिक काफ़ी बड़ा है, partnership अकाउंट। ये टॉपिक काफ़ी बड़ा है और इसमें से डेफिनेटली सवाल आता ही आता है। 10 से 16 नंबर का इस टॉपिक का वेटेज होता है। ओके, इस टॉपिक से एक फुल फ्लेज क्वेश्चन आ जाता है कि आपको प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन बनाना है। इसमें जैसे जैसे हम आगे बढ़ेंगे आप देखोगे एडमिशन है, रिटायरमेंट है, डेथ है, ऐसी अलग अलग इवेंट्स होते हैं। उन इवेंट्स को कैसे अकाउंट फॉर करना है ये हम आज सीखेंगे इस टॉपिक में, partnership अकाउंट्स। ठीक है, क्योंकि रिवीजन बैच है तो आप लोगों ने ये partnership अकाउंट्स पहले से पढ़ रखा होगा, फिर भी हम एक बेसिक टच से देख लेते हैं कि क्या होता है partnership अकाउंट्स वगैरह। तो partnership मतलब क्या है? partnership एक एग्रीमेंट है। partnership अकाउंट्स मतलब क्या था? partnership मतलब क्या थी? रौनक सर की और कटरीना की partnership थी। कौन से बिजनेस के लिए? पानी पूरी के बिजनेस के लिए, है ना। एग्जाम्पल हमने क्लास में अच्छे से देखा था कि रौनक सर ने और कटरीना ने partnership की, क्योंकि रौनक सर को बिजनेस एक्सपांड करना था। सर के पास पैसा बहुत था, लेकिन फिर भी कस्टमर अट्रैक्ट हो इसलिए उन्होंने एक पार्टनर लिया। पार्टनर थी कटरीना कैफ। कटरीना कैफ ने कुछ पैसा लगाया था क्या? नहीं। कटरीना कैफ बिजनेस में टाइम दे रही थी क्या? नहीं। फिर भी रौनक सर ने partnership की क्योंकि कटरीना कैफ का नाम जुड़ जाएगा तो कस्टमर आएंगे, है ना। तो partnership अकाउंट्स, partnership में क्या होनी चाहिए? एक एग्रीमेंट होनी चाहिए, एग्रीमेंट होनी चाहिए, बिजनेस होना चाहिए। एक प्री रिक्विजिट देख रहे, एग्रीमेंट होना चाहिए, बिजनेस होना चाहिए। हर पार्टनर की लाइबिलिटी अनलिमिटेड है। ऐसा नहीं कि हमने जितना कैपिटल लगा दिया उतनी ही हमारी लाइबिलिटी। हर पार्टनर की लाइबिलिटी अनलिमिटेड है। सेम जैसे कि हमारी सोल प्रोप्राइटर के केस में होता है, हमारी लाइबिलिटी अनलिमिटेड होती है, उसी तरह partnership फर्म में हर पार्टनर की लाइबिलिटी अनलिमिटेड है। दो या दो से ज़्यादा इंसान या दो या दो से ज़्यादा पर्सन इसमें मिलके होते हैं। इनका profit and loss sharing ratio fixed होता है और एक बिजनेस होना चाहिए। ठीक है, ये कुछ बेसिक बातें हमने देखी। अच्छा, अब partnership फर्म के अकाउंट्स में क्या नया होगा? देखो, ट्रेडिंग प्रॉफिट एंड लॉस तो हम हर जगह बनाते हैं। इस केस में हम एडिशनल क्या बनाएंगे? Profit and loss appropriation account. Profit and loss appropriation account we haven't seen इसके पहले कभी। तो partnership फर्म के केस में ही profit and loss appropriation account देखा जाता है। बाद में कैपिटल अकाउंट देखे जाते हैं हर पार्टनर के। ठीक है, जनरली हमने सोल जो फाइनल अकाउंट देखा है वो सोल प्रोप्राइटर का देखा है, तो उस केस में एक ही मालिक है तो एक ही कैपिटल अकाउंट होता है। लेकिन इन केस ऑफ partnership दो या दो से भी ज़्यादा पार्टनर्स होते हैं। पार्टनर्स कौन होते हैं? ओनर होते हैं। तो इसका मतलब हर पार्टनर का एक एक हम कैपिटल अकाउंट बनाएंगे, तो इसलिए हमें कैपिटल अकाउंट्स बनाने पड़ेंगे हर पार्टनर के। अच्छा, अब कैपिटल अकाउंट्स जो बनाएंगे उसमें भी दो तरह के कैपिटल अकाउंट्स बोल रखे हैं, एक फिक्स्ड कैपिटल और एक फ्लक्चुएटिंग कैपिटल। वो आगे हमें समझ में आएगा, ठीक है। तो partnership का बेसिक चीज़ें हम देख लेते हैं कि एक एग्रीमेंट होना चाहिए, बिजनेस होना चाहिए, प्रॉफिट शेयरिंग होना चाहिए। अच्छा ज़रा ये बताना, लॉस भी शेयरिंग होना चाहिए क्या? लॉस शेयरिंग भी ज़रूरी है क्या? कमेंट करना जल्दी जल्दी, लॉस शेयरिंग भी ज़रूरी है क्या? नहीं सर, partnership फर्म में सिर्फ प्रॉफिट शेयर होना चाहिए। अगर कोई पार्टनर कहता है कि मैं लॉसेस शेयर नहीं करूँगा तो वो भी चलेगा। अगर एग्रीमेंट कहता है कि mister X is a partner in profit, तो इसका मतलब मिस्टर एक्स को सिर्फ प्रॉफिट मिलेगा। अगर लॉस होता है तो लॉस वाले सिचुएशन में मिस्टर एक्स को लॉस नहीं शेयर होगा। ऐसा भी पॉसिबल है और ऐसी पार्टनरशिप्स भी देखी जाती है। <coughs> जैसे कि मान लो मुकेश अंबानी, ठीक है, अब अगर हमें एक रेस्टोरेंट स्टार्ट करना है तो क्या उसमें मुकेश भाई अपने पार्टनर बनेंगे क्या? हम उन्हें बोलेंगे मुकेश भाई आप हमारे पार्टनर बन जाओ, पार्टनर इन प्रॉफिट, आप कुछ काम मत करो, आप कुछ कैपिटल मत लगाओ, प्रॉफिट हुआ तो हम आपको प्रॉफिट देंगे, लेकिन लॉस हुआ तो आप लॉस में कंट्रीब्यूट मत करो। ऐसी partnership भी मुमकिन है। हम क्या बेवकूफ़ है क्या? नहीं, हमें तो क्या है सिर्फ नाम चाहिए, हमें तो क्या है मुकेश भाई का सिर्फ नाम चाहिए। मुकेश भाई का अगर हमें नाम मिल गया, वैसे ही हमारा रेस्टोरेंट चलने लगता है। रिलायंस टी हाउस, ठीक है, सिर्फ नाम से ही हमारा बिजनेस चलने लगता है। तो ऐसी पार्टनरशिप्स भी होती है जहाँ सिर्फ प्रॉफिट शेयरिंग होता है, लॉस शेयरिंग नहीं होता है। म्यूचुअल एजेंसी, जैसे कि तीन पार्टनर है ए बी एंड सी, अगर ए कोई कॉन्ट्रैक्ट करता है तो वो कॉन्ट्रैक्ट बी और सी पे भी बाइंडिंग है भैया जी। सी कोई कॉन्ट्रैक्ट करता है तो उसकी सी कोई एक्टिविटी करता है तो वो एक्टिविटी तीनों पे बाइंडिंग है। तो मतलब ये क्या म्यूचुअल एजेंसी है, तीनों भी एक दूसरे के एजेंट बने हुए हैं इन केस Of partnership, ठीक है, हर पार्टनर एक दूसरे का एजेंट है। बाद में एक लिमिटेड लायबिलिटी partnership एक्ट आया था 2008, ये पढ़ लेना है आपको। थेरी वेरी वैसे partnership में तो फुल फ्लेज क्वेश्चन नहीं आता है, लेकिन फिर भी एक नॉलेज पॉइंट ऑफ व्यू से थेरी के क्वेश्चंस देख लेना है आपको। फिर बाद में डिस्टिंक्शन दिया है partnership फर्म का और एलएलपी का, देख लेते एक बार। <coughs> Partnership, Indian partnership act 1932, LLP act 2008, registration optional है लेकिन एलएलपी में मैंडेटरी है। क्रिएशन एग्रीमेंट के जरिए होता है, ये लॉ के जरिए होता है। Body incorporate no no yes yes, separate legal entity yes, perpetual succession do not है, इसमें है।
तो नंबर ऑफ पार्टनर 2, मैक्सिमम 50, इसमें मिनिमम 2, मैक्सिमम नो लिमिट, ठीक है। तो ऐसे चलते जाता है, वो सिंपल है एकदम। ओके, बाद में ये clauses in a partnership deed, her deed में कुछ क्लॉजेज होते हैं कि नाम क्या रहेगा, प्रॉफिट शेयरिंग कितना होगा, कैपिटल कितना ला रहा है, बिजनेस क्या कर रहे हैं, ऑफिस कहाँ सिचुएटेड होगा, तो ऐसी सारी बातें कहाँ होती है, partnership डीड में लिखी होती है। देखो जो एग्रीमेंट होता है partnership का, जो एग्रीमेंट होता है उसे हम कहते हैं partnership डीड। partnership का जो एग्रीमेंट होता है that agreement is known as partnership deed. And now this is the most important part of the topic, most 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 important part of the topic. अगर partnership डीड नहीं बनाई, in the absence of the partnership deed, partnership deed नहीं है तो फिर प्रॉफिट शेयरिंग कैसा होगा, सैलरी कैसे दी जाएगी, इंटरेस्ट कैसे दी जाएगी, ये बातों पे बात हो रही है। मोस्ट इंपॉर्टेंट है। आधी रात को भी कोई आपको उठा के पूछे नींद में तो आपको ये आंसर आना ही चाहिए, इसका जवाब आपको पता होना चाहिए। जैसे कि अगर एग्रीमेंट नहीं है, अगर एग्रीमेंट नहीं है, जैसे कि हमने अभी डिस्टिंक्शंस में पढ़ा कि partnership में एग्रीमेंट होना ज़रूरी नहीं है, <clears throat> रजिस्टर्ड partnership डीड फॉर्म करना ज़रूरी नहीं है। तो अगर एग्रीमेंट नहीं है तो मतलब किसी भी पार्टनर को सैलरी का राइट नहीं है। <coughs> सॉरी, तो किसी भी पार्टनर को सैलरी का राइट नहीं है। इसका मतलब सोनू और मोनू दो पार्टनर्स है। सोनू 12 आवर्स काम कर रहा है और मोनू कभी कुछ भी काम नहीं कर रहा है, तो क्या सोनू को सैलरी मिलनी चाहिए? नहीं। अगर partnership डीड साइलेंट है या partnership डीड बनी ही नहीं है तो सोनू को सैलरी नहीं मिलेगी। Is it okay? It's quite simple. No interest allowed on the capital. Sonu ने 1 करोड़ रुपया लगाया है, मोनू ने सिर्फ 10 लाख लगाया है, तो क्या सोनू को और मोनू को 1 करोड़ और 10 लाख पे इंटरेस्ट मिलना चाहिए कैपिटल कंट्रीब्यूशन पे? नहीं। partnership डीड एब्सेंट है या साइलेंट है तो कैपिटल पे इंटरेस्ट नहीं मिलेगा। सेम वे जो ड्राइंग्स होती है, ड्राइंग्स पे भी इंटरेस्ट चार्ज नहीं होगा, ठीक है। इसके बाद जो प्रॉफिट एंड लॉसेज है वो कैसे बटेंगे? इक्वली बटेंगे। प्रॉफिट एंड लॉसेज इक्वली बटेंगे। ऐसा नहीं कि इसका 1 करोड़ है और इसका 10 लाख है तो इसको 10:1 के रेशियो में प्रॉफिट एंड लॉस बांट लेते, ऐसा नहीं है। प्रॉफिट एंड लॉसेज भी इक्वली बटेंगे। हाँ, लेकिन अगर किसी पार्टनर ने फर्म को लोन दिया है, किसी पार्टनर ने फर्म को लोन दिया है तो इन that situation उस पार्टनर को इंटरेस्ट मिल सकता है, वो भी at the rate of 6% per annum.
at the rate of 6% per annum. देखो ये सारी बातें कब कर रहे हैं हम, जब partnership डीड एब्सेंट है, मतलब partnership डीड बनी नहीं है। और अगर partnership डीड बनी है तो फिर तो क्वेश्चन जो बोलेगा, क्वेश्चन बोलेगा 12% से इंटरेस्ट दो, दे दो। क्वेश्चन बोलेगा सैलरी देनी है, दे दो। क्वेश्चन बोलेगा इंटरेस्ट देना है, दे दो। प्रॉफिट शेयरिंग रेशो दिया है 2:1, उस रेशो में दे दो। अगर डीड साइलेंट है, डीड एब्सेंट है, तभी हमें ये लगाना है। ये काफ़ी इंपॉर्टेंट पॉइंट है। 5 पॉइंट है, कौन से? कैपिटल पे इंटरेस्ट मिलेगा क्या? नहीं। ड्राइंग्स पे इंटरेस्ट मिलेगा, चार्ज होगा क्या? नहीं। सैलरी इक्वल बढ़ेगी क्या? यस। सॉरी, सैलरी देनी है क्या? नहीं। प्रॉफिट इक्वल बढ़ेगा क्या? यस। और लोन पे इंटरेस्ट देना है क्या? यस। कितना? 12% से। बोलो, कमेंट करो जल्दी, 12% से। चलो कमेंट बॉक्स में कमेंट करो कि पार्टनर्स के लोन पे इंटरेस्ट क्या रेट से देना है, 12%, 18%, 6%, क्या रेट से देना है। जल्दी जल्दी कमेंट्स दो। कमेंट्स दोगे तो आपकी अटेंडेंस भी लगेंगी और हमें पता चलेगा, ये हमें मोटिवेशन भी आता है। और <clears throat> जिन स्टूडेंट्स ने डे 1 के मैराथन पे अभी तक कमेंट्स नहीं किए, प्लीज़ कमेंट्स कर दो, आप को कैसा लगा है वो सेशन, और आपके कमेंट्स पढ़ के ही हमें एक मोटिवेशन मिलता है ताकि हम और इम्प्रूव कर सकते हैं और हमारा और इंटरेस्ट बना रहता है कि ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स व्यू कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स लाइक कर रहे हैं, ज़्यादा से ज़्यादा स्टूडेंट्स कमेंट कर रहे हैं, तो हमारा भी एक मोटिवेशन बना होता है। इसके बावजूद जो जो स्टूडेंट्स आज सेशन अटेंड कर रहे हैं उन्हें 7887 7887 12 इस नंबर पे आपका नाम, अटेम्प्ट और सिटी व्हाट्सएप करना है, ठीक है। आप जो जो स्टूडेंट्स अभी ये वीडियो देख रहे हैं उन्हें इस नंबर पे अपना नाम, अटेम्प्ट और सिटी व्हाट्सएप करना है ताकि आपकी अटेंडेंस भी लग जाए और कुछ स्टडी मटेरियल हो या कुछ अमेंडमेंट्स हो या कुछ काम की इंफॉर्मेशन हो तो हम आप तक शेयर कर सकते हैं। इसी के साथ साथ आपने हमारा Telegram चैनल तो सब्सक्राइब कर रखा है, CA foundation vsmart, okay. तो ये 5 बातें थी। अगर partnership डीड साइलेंट है या नहीं है तो पार्टनर्स को प्रॉफिट इक्वली बढ़ेगा, कैपिटल पे इंटरेस्ट नहीं रहेगा, ड्राइंग पे इंटरेस्ट नहीं रहेगा, सैलरी नहीं रहेगी और लोन पे इंटरेस्ट 6% से मिलेगा, ठीक है। सिंपल है एकदम, ओके। पावर्स ऑफ पार्टनर्स क्या है? सिंपल है एकदम, बाय कर सकता है, सेल कर सकता है, पेमेंट रिसीव कर सकता है, किसी को पेमेंट दे सकता है, नए एम्प्लॉयज़ को हायर कर सकता है, किसी को निकाल सकता है, कॉम्प्रोमाइज़ में आ सकता है, किसी पे कोर्ट केस फाइल कर सकता है। ये सारी बातें जनरलाइज बातें हैं। अब देखते हैं accounts, exam point of view से इंपॉर्टेंट क्या है, हमें अकाउंट्स बनाना है। अब देख लो, मान लो कि 3 पार्टनर्स है, ए बी एंड सी, हमारे फर्म में 3 पार्टनर्स है, तो हमें तीनों के 3 कैपिटल अकाउंट बनाने पड़ेंगे भैया जी। क्या है, हमें 3 पार्टनर्स है ना, तो 3 पार्टनर्स के 3 कैपिटल अकाउंट बनाने पड़ेंगे, ठीक है। सिंपल है एकदम, यस। अब वेरी इंपॉर्टेंट पार्ट, Now very important part, profit and loss appropriation account. ये हम कहीं नहीं पढ़ते, सिर्फ partnership अकाउंट्स में होता है profit and loss appropriation account. देखो हम जनरली क्या बनाते हैं, जनरली हम प्रॉफिट एंड लॉस अकाउंट बनाते हैं, ठीक है। लेकिन यहाँ क्या करेंगे हम profit and loss appropriation account, एक अकाउंट और बनाएंगे। ओके, होता क्या है कि नॉर्मल कंसर्न के केस में क्या है, यहाँ प्रॉफिट आ गया, ठीक है। अब ये प्रॉफिट किसका है, ओनर का है। प्रॉफिट किसका है, ओनर का है, जो भी है सोल प्रोपराइटर है, जो भी है उसका प्रॉफिट आ गया है ना, ये प्रॉफिट का फिगर आ गया। अब अगर सोल प्रोपराइटर है तो प्रॉफिट पूरा ओनर का है, लेकिन भैया जी अभी क्या है, partnership फर्म है, अभी क्या है, partnership फर्म फॉर्म हो रखी है, तो इसका मतलब जो प्रॉफिट है वो सिर्फ किसी एक इंसान का है क्या, नहीं, ये प्रॉफिट पे जितने भी पार्टनर्स है ए बी सी उन सब का अधिकार है, ठीक है। मान लो फर्म का जो भी प्रॉफिट है उस पर ए और बी दोनों इंसानों का, दोनों पार्टनर्स का अधिकार होता है, ठीक है। तो फिर ये पार्टनर्स में प्रॉफिट किस तरह से शेयर होने वाला है वो हम profit and loss appropriation account में देखते हैं। यहाँ पे वो प्रॉफिट का फिगर ले लेते हैं हम, ठीक है। बाद में समझो कि पार्टनर ने लोन दिया था, तो पार्टनर ने लोन दिया था तो उसे इंटरेस्ट मिलना चाहिए, तो यहाँ वो इंटरेस्ट का अमाउंट डेबिट कर देते हैं हम, इंटरेस्ट का अमाउंट डेबिट कर देते हैं। या मान लो पार्टनर ने ड्राइंग्स की थी तो ड्राइंग्स पे पार्टनर कम फर्म को इंटरेस्ट देगा, तो वो इंटरेस्ट हम यहाँ पे ऐड कर लेते हैं, ठीक है। मान लो किसी पार्टनर को सैलरी देनी है तो सैलरी यहाँ डेबिट कर देते हैं, ठीक है। तो ये क्या हो गया, अप्रोप्रिएशन वाले खर्चे हो गए, पार्टनर से रिलेटेड अप्रोप्रिएशन हो रही। और फिर जो बाद में लास्ट में नेट प्रॉफिट बचता है वो हम ए और बी में बांट लेते हैं। कैसे बांटते हैं, प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में।
कैसे बांटते हैं? प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। बात समझ में आ रही है क्या? नॉर्मल प्रॉफिट एंड लॉस में क्या होता है, प्रॉफिट का फिगर आता है वो उसी ओनर का होता है। लेकिन partnership फर्म में क्या हो रहा है कि एक पार्टनर नहीं है, ओनर एक से ज़्यादा है, दो या दो से ज़्यादा ओनर है। तो दो या दो से ज़्यादा ओनर है तो उन लोगों के बीच में ये बांटना चाहिए। कैसे बांटना चाहिए? प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में। लेकिन प्रॉफिट शेयरिंग रेशो में बांटने के पहले हमें कुछ एडजस्टमेंट करनी पड़ती है। क्या एडजस्टमेंट करती है? जैसे कि पार्टनर ने ड्राइंग्स किया है तो पार्टनर फर्म को इंटरेस्ट देगा, तो वो इंटरेस्ट तो फर्म की इनकम हो गई, तो वो इनकम ऐड करनी है। जैसे कि पार्टनर्स के कैपिटल पे फर्म पार्टनर को इंटरेस्ट देगी तो फर्म का खर्चा हो गया, तो खर्चा डेबिट होना चाहिए। किसी पार्टनर को सैलरी देना है तो वो फर्म का खर्चा है, तो वो खर्चा हम यहाँ profit and loss appropriation account में डेबिट करेंगे। तो this was the concept of profit and loss appropriation account. और ये कंसेप्ट थ्रू आउट the topic हमें देखना है, थ्रू आउट the topic ये कंसेप्ट हमें काम में आने वाला है, profit and loss appropriation account. ठीक है, सिंपल है, इंपॉर्टेंट है। ओके, <coughs> जैसे कि इलस्ट्रेशन 1 है, ठीक है, ए और बी ने बिजनेस स्टार्ट किया 1 जनवरी 2016 को, कैपिटल थे 30,000 20,000। बी को सैलरी देनी है 500 रुपये प्रति महीना, interest is to be allowed on capital at 6% per annum. The remaining profits are to be distributed among the partners in the ratio of 5:3. During 2016 the firm earned a profit before charging salary to B and interest on capital amounting to 25,000. During the year A withdrew 8,000, B withdrew 10,000 for domestic purpose. Journalize करना है, ठीक है, क्या करना है? जर्नलाइज करना है। तो सैलरी कितनी है? सैलरी है 500 रुपये महीना, तो 12 महीने का कितना? 6,000। ये क्या है? हमारा खर्चा है। तो profit and loss appropriation account debit किसे मिल रही है? बी को, तो 20 कैपिटल, ठीक है। बाद में जो इंटरेस्ट देना है, इंटरेस्ट क्या है? इंटरेस्ट खर्चा है, तो profit and loss appropriation account debit, तो किसको किसको? एस कैपिटल और बीस कैपिटल, ठीक है। बाद में क्या है, <clears throat> जो बैलेंस बच गया है, 25,000 का प्रॉफिट हुआ था, देखो प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन में क्या हुआ, ठीक है, यहाँ 25,000 का प्रॉफिट था, 25,000 का प्रॉफिट यहाँ आ गया, ठीक है। उसके बाद हमने सैलरी दे दी, कितनी? 6,000 की सैलरी दे दी, और 3,000 का हमने इंटरेस्ट दे दिया, तो 6 + 3 9, 25 में से 9 गए, 16,000 का हमारा प्रॉफिट बचा है। तो ए और बी कितना कितना बांटेंगे? 5:3 रेशो में हमें ए और बी को बांट देना है, 10,000 और 6,000। सिंपल है, प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन। ये जब आप ये जर्नल एंट्री से नहीं समझ में आता है ज़्यादा, जब आप प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन का लेजर बनाओगे तब आपको इसकी और क्लैरिटी आएगी, ठीक है, एकदम क्लियर हो जाएगा वो। जैसे कि ये देखते हैं इलस्ट्रेशन 4, <coughs> सेम इलस्ट्रेशन है, इसमें क्या बोलते हैं वो कैपिटल अकाउंट बनाओ, वो जो ऊपर इलस्ट्रेशन 1 पढ़ा था वही है, इसमें बोल रहे हैं वो कैपिटल अकाउंट बनाओ, तो बना देंगे। ए का कैपिटल, ए ने कितना पैसा लाया 30,000, तो बाय बैंक। बाद में प्रॉफिट एंड लॉस अप्रोप्रिएशन, हमें इंटरेस्ट मिला है कितना, 1800 का इंटरेस्ट मिला था ए को, है ना, ए को 1800 का इंटरेस्ट मिल रहा था, तो ए की कैपिटल बढ़ेगी। देखो कैपिटल का क्या होता है, क्रेडिट बैलेंस होता है, बेसिक लेक्चर्स में हमने देखा था, अगर आपने बेसिक लेक्चर्स नहीं देखे तो हमारी प्लेलिस्ट में आप देख सकते हो। तो कैपिटल का क्या होता है, क्रेडिट बैलेंस होता है। जब जब कैपिटल का बैलेंस बढ़ रहा है तो उसे और क्रेडिट करते हैं। तो 1800 का इंटरेस्ट मिला है तो कैपिटल बढ़ गया 1800 से, ठीक है। ड्राइंग्स की थी इन्होंने कितनी, 8000 की, तो उतने से कैपिटल का बैलेंस कम हो गया था। ड्राइंग्स करना मतलब हमारी कैपिटल में से पैसा निकालना, ड्राइंग्स मतलब कैपिटल में से पैसा निकालना, तो कैपिटल का बैलेंस कम हो रहा है। कैपिटल का क्रेडिट बैलेंस होता है, कम करना है तो उसे हम डेबिट करेंगे, ठीक है, उसे हम डेबिट करेंगे। बाद में प्रॉफिट एंड लॉस कितना मिल रहा था, 10,000 का शेयर आया था इनका, तो प्रॉफिट से हमारा कैपिटल बढ़ेगा तो हमने प्रॉफिट क्रेडिट कर दिया। बाद में बैलेंसिंग फिगर जो भी आ रहा है वो, ठीक है। तो इस तरह से ए का कैपिटल बन गया, ए का कैपिटल बन गया। Okay, now next simple topic concept है fixed capital and fluctuating capital, ठीक है। रेयरली पूछते हैं लेकिन आपको पता होना चाहिए क्योंकि हाथ के मार्क से कुछ नया इसमें मतलब नई चीज़ नहीं सीखना है, जैसा नाम है वैसा ही काम है। जैसे कि फिक्स्ड कैपिटल, अच्छा है, fixed capital and fluctuating capital दो मेथड है जिसके जरिए हम कैपिटल अकाउंट्स मेंटेन करते हैं। तो फिक्स्ड कैपिटल क्या बोलता है, फिक्स्ड कैपिटल एक ऐसी मेथड है जिसमें कैपिटल को फिक्स्ड रखना है। जैसे कि भैया जी यहाँ ए ने लाया था 30,000 और बी ने लाया था 20,000, तो ए और बी का एक अकाउंट बनेगा, जैसे कि एस कैपिटल अकाउंट, ठीक है, एस कैपिटल अकाउंट। तो ए का जो कैपिटल अकाउंट है उसमें 30,000 दिखते रहेंगे, ठीक है, उसमें 30,000 दिखते रहेंगे। और ये बाकी जितने भी ट्रांजैक्शन है ड्राइंग्स के, इंटरेस्ट के, प्रॉफिट शेयरिंग के, ये कैपिटल अकाउंट में नहीं करेंगे, ये हम करेंगे एस करंट अकाउंट में, ठीक है, एस करंट अकाउंट में। मतलब सर फिक्स्ड कैपिटल वाली मेथड में हमें दो अकाउंट बनाने पड़ते हैं, एक अकाउंट होता है capital account, A's capital account, और सेकेंड अकाउंट होता है एस करंट अकाउंट। और जितने भी ट्रांजैक्शंस होते हैं जैसे कि सैलरी देना है, इंटरेस्ट देना है, इंटरेस्ट लेना है, ड्राइंग्स चार्ज करना है, कैपिटल बढ़ाना है, वो सारे ट्रांजैक्शन करंट अकाउंट के थ्रू रूट होते हैं, वो सारे ट्रांजैक्शन करंट अकाउंट के थ्रू रूट हो रहे हैं। मतलब ये जो कैपिटल अकाउंट है, कैपिटल अकाउंट का बैलेंस कैसा है, कैपिटल अकाउंट का बैलेंस कैसा है, फिक्स्ड है। कैपिटल अकाउंट का बैलेंस फिक्स्ड है, तो इस मेथड को हम कहते हैं फिक्स्ड कैपिटल अकाउंट, इसे हम कहते हैं फिक्स्ड कैपिटल। इसी के विपरीत एक होती है फ्लक्चुएटिंग कैपिटल। तो ये जो हमने देखा है ये क्या है, फ्लक्चुएटिंग कैपिटल। क्यों फ्लक्चुएटिंग कैपिटल? देखो भैया जी, जब ईयर की बिगिनिंग थी तब बैलेंस कितना था कैपिटल का, 30,000, और ईयर एंड में देखो हमारे कैपिटल का बैलेंस कितना हो रहा है, 33,800। मतलब सर हमारा बैलेंस कैपिटल का तो फ्लक्चुएट हो गया, इसीलिए इसे हम कहते हैं fluctuating capital. This method is known as fluctuating capital. Guys इस वीडियो के लिंक में मैं आपको 2-3 लिंक्स और शेयर करता हूँ जिसमें मैंने 5-5 मिनट के partnership अकाउंट्स के रिविजनरी वीडियोस बना रखे हैं, ठीक है। 5-5 मिनट के रिविजनरी वीडियोस है, वो आपको देखने हैं तो उससे आपको और क्लैरिटी आएगी, ठीक है। और आपको हमारे Telegram चैनल को फॉलो करना है और मुझे व्हाट्सएप भी करना है। ओके यस, तो fixed capital and fluctuating capital. अच्छा, नेक्स्ट है इंटरेस्ट ऑन कैपिटल। कैपिटल पे इंटरेस्ट कैसे चार्ज करेंगे? वही जो नॉर्मल हमने average due date account current में देखा था, जितना पीरियड आउटस्टैंडिंग था उतने पीरियड के लिए हम इंटरेस्ट का कैलकुलेशन करेंगे। जितना आउटस्टैंडिंग था, जितना अमाउंट आउटस्टैंडिंग था और जितने पीरियड के लिए था उस हिसाब से। जैसे कि ए ने 30,000 का कैपिटल लाया था शुरुआत में और 10,000 का कैपिटल उसने और लाया है और रेट ऑफ इंटरेस्ट बोलता है वो 20%। तो कैसा, जो 30,000 था 30,000 पे 20% पूरे साल भर के लिए मिल जाएगा। और <clears throat> जो बचा हुआ 10,000 लाया उसका कोई डेट दिया है कि नहीं, डेट नहीं दिया है तो उस पर 6 महीने के लिए, मतलब एवरेज ले लेते हैं, एवरेज पीरियड के लिए उस पर भी इंटरेस्ट मिल जाएगा। ओके यस, जैसे कि ये शिल्पा का कैपिटल है 1 लाख, कितना, 12 महीने के लिए, तो 9% से उस पर इंटरेस्ट दे देंगे हम, ठीक है, 9% से दे देंगे। फिर बाद में शिल्पा ने 30,000 लाए कब, 1 जुलाई को, 1 जुलाई को, तो 30,000 लाए 1 जुलाई को, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 6 महीने के लिए, तो ये 30,000 पे 6 महीने के लिए मिल जाएगा। बाद में 20,000 लाए कब, नवंबर में, तो उस पर 2 महीने के लिए मिल जाएगा, ठीक है। तो सिंपल है, जितना अमाउंट है जितने पीरियड के लिए है उस हिसाब से हम उसका इंटरेस्ट का कैलकुलेशन करते हैं। यस ओके, अब ये इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है इंटरेस्ट ऑन ड्राइंग्स। ड्राइंग्स पे इंटरेस्ट कैसे चार्ज करने का है, तो सबसे सिंपल बात, अगर हमें ड्राइंग्स का अमाउंट दे रखा है, अमाउंट तो हर केस में देंगे, लेकिन हमें ड्राइंग्स की डेट भी दे रखी है, जैसे कि 29 Feb, 31 March, 30 June, 31 October। तो ऐसे केस में क्या करेंगे हम, पीरियड जैसे कि जितना समय के लिए आउटस्टैंडिंग है, जितने समय के लिए ड्राइंग्स की है उतना हम पीरियड ले लेंगे। जैसे कि ये 500 कब ड्रॉ किया, 29 फरवरी को। कितने महीने बचे, मार्च, अप्रैल, मई, जून, जुलाई, अगस्त, सितंबर, अक्टूबर, नवंबर, दिसंबर, 10 महीने। तो ये 500 रुपये पे 10 महीने के लिए इंटरेस्ट मिलेगा। 500 रुपये पे 10 महीने के लिए मिलेगा। कैसे, 500 into 10 divide by 12 into rate of interest क्या बोला है, 6/100, ठीक है, तो 25 आ जाएगा, ठीक है, 25 आ जाएगा। ठीक उसी तरह ये 600 कितने, 6 महीनों के लिए, तो 600 इंटू 6% इंटू 6 डिवाइड बाय 12, तो 18 आ जाएगा, ठीक है। तो ये क्या हो गया, ड्राइंग्स पे का इंटरेस्ट। सर क्या बात कर रहे हो, चरस गांजा पी के बैठे हो गया, कैपिटल पे भी इंटरेस्ट ऐसे ही निकाला, ड्राइंग्स पे भी हमने ऐसे ही निकाला, तो सेम है पूरा। कैपिटल पे भी इंटरेस्ट सेम है, ड्राइंग्स पे भी इंटरेस्ट का मेथड सेम है। अच्छा, ये एक मेथड होगी। दूसरी मेथड क्या है, वही जो हमने अकाउंट करंट में या एवरेज ड्यू डेट में देखी थी, प्रोडक्ट मेथड। उसमें क्या करते हैं, ये 500 रुपीज़ कितने महीने के लिए आउटस्टैंडिंग थे, कितने महीने के लिए ड्राइंग किया था हमने, 10, 400 कितने के लिए, 9, तो 500 इंटू 10 मतलब 5000 रुपीज़ एक महीने के लिए हो गए। 400 इंटू 9 3600 एक महीने के लिए हो गया। तो टोटल 13,800 रुपया एक महीने के लिए हो गया। तो 13,800 इंटू 6% फॉर 1 मंथ, वो अमाउंट उतना ही आता है 69। ये हमने डे 1 के अकाउंट करंट में देखा था ये मेथड, ठीक है। तो सिंपल है ये मेथड भी, ये मेथड ज़्यादा सिंपल होती है, मगर अगर आती है तो लॉजिक इसका क्लियर है तो ये मेथड फॉलो करने का, क्योंकि एक ही बार ट्रांजेक्शन कैलकुलेशन करना पड़ रहा और यहाँ पे कैलकुलेशंस बार बार करने पड़ रहे हैं, ठीक है। वैसे एग्जाम्स में ये वाले टॉपिक पे ज़्यादा सवाल नहीं आते, goodwill से आगे के सवाल आते हैं, लेकिन अगर पेपर इजी बनाना है तो इन सारी चीज़ों पे भी क्वेश्चन बन सकता है। नेक्स्ट है guarantee of minimum profit. Guarantee of minimum profit ये क्या होता है सर? कई बार क्या होता है कि कोई पार्टनर बोलता है कि भैया जी मैं आपके फर्म में पार्टनर तो बन जाऊंगा, लेकिन आप मुझे कुछ गारंटी दो कि आप कितना प्रॉफिट दोगे, मिनिमम प्रॉफिट की कुछ मुझे गारंटी दो। तो ऐसे केस में हम उसे अगर गारंटी दे देते हैं मिनिमम प्रॉफिट की, तो इसे हम कहेंगे गारंटी ऑफ मिनिमम प्रॉफिट, इसे हम कहेंगे गारंटी ऑफ मिनिमम प्रॉफिट। तो वो देखते हैं गारंटी ऑफ मिनिमम प्रॉफिट कैसे काम करता है। चलो, guarantee of minimum profit illustration 8। A और बी पार्टनर थे partnership फर्म में, इनका प्रॉफिट शेयरिंग रेशियो था 3:2। उन्होंने सी को ऐड किया 1/6 शेयर इन प्रॉफिट के लिए और उसको गारंटी दिया कि तुझे 2.5 करोड़ का प्रॉफिट हम देंगे। हमें कितना भी प्रॉफिट हो जाए 2.5 करोड़ तो मिलेगा, अगर हमें लॉस भी हो गया तो भी तुझे 2.5 करोड़ का प्रॉफिट हम देंगे, 2.5 करोड़ का प्रॉफिट हम देंगे। टोटल प्रॉफिट कितना हुआ फर्म का? 9 करोड़। फर्म का टोटल प्रॉफिट हुआ 9 करोड़, ठीक है।
अब हमें क्या करना है, हर एक पार्टनर को कितना कितना प्रॉफिट मिलेगा। अब हमने सी को तो 2.5 करोड़ की गारंटी दे रखी है, ठीक है, गारंटी दे रखी। अब गारंटी किसने दी ये भी इंपॉर्टेंट है, ठीक है। ऐसा हो सकता है कि गारंटी फर्म ने दी है, तीन केसेस है, गारंटी फर्म ने दी है, हो सकता है कि गारंटी फर्म दे रही है, या हो सकता है गारंटी कोई एक इंडिविजुअल पार्टनर दे रहा है, हो सकता है गारंटी कोई इंडिविजुअल पार्टनर दे रहा है, या थर्ड सिचुएशन है कि गारंटी दोनों पार्टनर ने इक्वली दी है, दोनों पार्टनर ने इक्वल गारंटी दी है, ठीक है। तो तीनों भी सिचुएशंस अलग अलग है। फर्म ने गारंटी दी तो अलग सिचुएशन है, और दोनों पार्टनर ने इक्वली गारंटी दी तो अलग है, ठीक है। तो देखेंगे तीनों केस में क्या होता है। प्रॉफिट कितना आ गया, 9 CR का प्रॉफिट आ गया, 9 CR का प्रॉफिट आ गया। पहला क्या देख रहे हैं हमने, फर्म ने गारंटी दी है, किसने, फर्म में। अब फर्म ने अगर गारंटी दी है तो सी को कितना मिलना चाहिए, सी को 1/6 मिलना चाहिए और 2.5 CR, 1/6 और 2.5 CR which ever is more. अगर मान लो 1/6 हो रहा है हमारा 3 CR, तो क्या हम उसे सिर्फ 2.5 करोड़ देंगे? अगर उसका शेयर आ रहा है 3 करोड़ तो हम उसे 2.5 करोड़ थोड़ी देंगे, उसे तो 3 करोड़ देंगे। हाँ, लेकिन भैया जी उसका शेयर आ रहा है सिर्फ 2 करोड़, तब हम उसे 2.5 करोड़ देंगे। क्यों? क्योंकि मिनिमम शेयर प्रॉफिट की बात हुई रही है। तो 9 CR पे 9 करोड़ का 1/6 कितना, 1.5 CR आ रहा है। कितना शेयर आ रहा है उसका, 1.5 करोड़ का शेयर आ रहा है। हमने बात कितने की की थी, वादा कितना किया था, 2.5 करोड़। तो चलो हमने 2.5 करोड़ का वादा किया तो सी को 2.5 करोड़ तो दे देते हैं, सी को 2.5 करोड़ दे देते हैं। अब 9 करोड़ में से 2.5 करोड़ चले गया तो कितना बचता है, 6.5 करोड़। 6.5 करोड़ 3:2 में बांट लेंगे तो 5 × 3 कितना हो गया, 3 करोड़ 90 लाख, 2 करोड़ 60 लाख। बात समझ में आ रही क्या? 9 करोड़ था, 9 करोड़ में से 2.5 करोड़ तो देना ही है, बचा कितना, 6.5 करोड़। अब ये बांट लो 3:2 में तो कितना आ गया, 3.9 और 2.6। Is it okay? Simple है। यहाँ क्या हुआ था, फर्म ने गारंटी दी थी। क्या हुआ था, फर्म ने खुद की गारंटी दी थी। नेक्स्ट है कि ए ने गारंटी दी है, ए ने गारंटी दी है तो प्रॉफिट कितना है, 9 करोड़ है। तो 9 करोड़ में से 2.5 करोड़ तो इसे देना है, ठीक है। 9 करोड़ का 1/6 मतलब 1.5 करोड़ तो उसे वैसे ही मिल रहा है। शॉर्टफॉल कितना हो रहा है, 1 करोड़ का शॉर्टफॉल हो रहा है। गारंटी किसने दी, ए ने दी। तो ये जो 1 करोड़ का शॉर्टफॉल है ये ए अपने पास से देगा, अपने प्रॉफिट में से कम करेगा। तो 2.5 करोड़ यहाँ आ गए, 2.5 करोड़ यहाँ आ गए। ए को कितना मिलना था, 9 करोड़ पे 3/6 कितना, 4.5 करोड़ मिलना था, 1 करोड़ उसने यहाँ दे दिया तो उसे कितना मिल रहा है, 3.5 करोड़, ठीक है। कितना मिल रहा है उसे, 3.5 करोड़। और बी का कुछ लेना देना है क्या नहीं, बी को 2/6 में मिलना चाहिए तो 2/6 उसे 3 करोड़ मिल जा रहा है, ठीक है। यहाँ गारंटी किसने दी, ए ने दी, है ना, ए ने दी, तो ए अपने पास से 1 करोड़ सी को देगा, ए अपने प्रॉफिट में से 1 करोड़ सी को देगा, ठीक है। नेक्स्ट यहाँ क्या है, ए और बी दोनों इक्वली दे रहे हैं, क्या हो रहा है, ए और बी इक्वली दे रहे हैं, तो 9 करोड़ है, 9 में से कितना देना है, 2.5 करोड़ दे देना है। 9 करोड़ है उसमें से 2.5 करोड़ तो किसको चले गया, सी को चले गया, ठीक है। 2.5 करोड़ सी को चले गया तो बचा कितना, 6.5 करोड़। अब देखो देखो सी को मिलना कितना चाहिए था, सी को मिलना चाहिए था 2.5 करोड़, उसको खुद के शेयरिंग से कितना मिल रहा है, 1.5 करोड़। शॉर्टफॉल कितना हो रहा है, 1 करोड़ का शॉर्टफॉल हो रहा है। तो ए और बी इक्वली दिया है तो ए 50 देगा और बी 50 देगा। तो ए का शेयर कितना आ रहा था, 4.5 करोड़, 4.5 करोड़ में से 50 लाख ए कॉम्प्रोमाइज कर रहा है। बी का शेयर आ रहा था 3 करोड़, उसमें से 50 लाख बी कॉम्प्रोमाइज कर रहा है। तो ऐसे दोनों भी पार्टनर कॉम्प्रोमाइज करके 50,000 और ये 50,000 सी को दे रहा है, ठीक है। तो ये था हमारा minimum profit, minimum guaranteed profit वाला सिचुएशन, मिनिमम गारंटीड प्रॉफिट वाला सिचुएशन, ठीक है। एक हम ये देखेंगे जो इंटरेस्ट मिलता है, इंटरेस्ट काय पे मिलता है, कैपिटल पे मिलता है, लेकिन इफेक्टिव कैपिटल पे मिलता है। इफेक्टिव कैपिटल मतलब ऐसा नहीं होगा कि जैसे कि साल की शुरुआत हुई 1 जनवरी, 1 जनवरी को हमने 1 करोड़ का कैपिटल इन्वेस्ट किया, 2 जनवरी को हमने 99 लाख विड्रॉ कर लिए और 30 दिसंबर को हम 99 लाख वापस दे रहे हैं और 31 दिसंबर को हमारा वापस से कैपिटल 1 करोड़ हो गया। तो क्या हम 1 करोड़ पे साल भर पे इंटरेस्ट दे देंगे क्या? नहीं। इफेक्टिवली कितना कैपिटल था भैया उसका, उसी पे तो इंटरेस्ट मिलेगा ना, वही जो हमने ऊपर की मेथड्स में देखी। तो ये इफेक्टिव कैपिटल्स वाली बात है, ठीक है, इफेक्टिव कैपिटल्स वाली बात है, सिंपल है एकदम, ये आपको पढ़ना है, जम जाएगा। इसके अलावा एक और इम्पोर्टेंट कंसेप्ट है, सो गया ये जहां, सो गया आसमां, सो गई सारी मंजिलें। जब हम लाइव बैच लेते हैं पुणे में तो स्टूडेंट्स लोग सॉन्ग सॉन्ग चिल्लाते हैं। 2 घंटा बैच हुई तो सर सॉन्ग, सर टीचर को वो एंटरटेनमेंट का जरिया समझते हैं, सर गाना पेश करो, ऐसा बोलते हैं स्टूडेंट्स। सो गई है सारी मंजिलें। काफ़ी टाइम हो गया, लॉकडाउन हो गया तो हमने भी गाना नहीं गाया क्लास में।
गया है। चलो ये एक इंपॉर्टेंट कंसेप्ट है। मान लो ये इसे इंपॉर्टेंट मार्क करना है, पेज नंबर 6.14 पे ड्राइंग्स के बारे में बात कर रहे हैं। मान लो अगर ड्राइंग्स की हमें स्पेसिफिक डेट दी रखी है तो हम इफेक्टिव बेसिस पे लेंगे कि कितना अमाउंट है और कितने दिन के लिए। लेकिन अगर ड्राइंग्स की डेट्स नहीं दी है, ड्राइंग्स की डेट्स नहीं लिखी है, तो हम क्या करेंगे, 6 मंथ्स के लिए समझेंगे। क्या समझेंगे, 6 मंथ्स। 12 महीनों का साल होता है, एवरेज निकाल लेंगे तो एवरेज में 6 मंथ्स के लिए ड्राइंग हुई थी ऐसा समझ लेंगे और 6 मंथ्स का इंटरेस्ट कैलकुलेट करेंगे। ठीक है, ये हो गया सिचुएशन 1। सिचुएशन 2 क्या बोलता है, अगर क्वेश्चन बोलता है कि एट the begin, जैसे कि हमने 500-500 रुपए ड्रॉ किए each month at the beginning of the year, कब, at the beginning of the sorry <clears throat> हम हजार हजार रुपए ड्रॉ कर रहे हैं एवरी मंथ, वो भी at the beginning of each month, तो ऐसे टाइम पे हम क्या करेंगे, जो पीरियड लेंगे 6.5 महीने लेंगे। क्या लेंगे, 6.5 महीने का पीरियड लेंगे। सिमिलरली अगर वो बोलते हैं कि इक्वल अमाउंट ड्रॉ हो रहा है एवरी मंथ, वो भी at the end of the month, तो हम क्या लेंगे, 5.5 महीने लेंगे। देखो कैसे लॉजिक देख लेते हैं। जनवरी में कब किया, 31 जनवरी, 28 फरवरी, 31 मार्च, हर महीने के अंत में हम ड्राइंग कर रहे हैं। तो इसी का मतलब दिसंबर में कब करेंगे, 31 दिसंबर को करेंगे, और 31 दिसंबर को तो पीरियड ही हमारा खत्म हो रहा है, तो इसका मतलब इस साल में तो ये ड्राइंग ही नहीं हुई। तो टोटल हमने क्या किया, 11 महीनों के लिए ड्रॉ किया, तो 11 डिवाइड बाय 2 एवरेज लेंगे तो 5.5 महीने। ठीक है, क्वेश्चन साइलेंट है तो 6 महीना ले लेंगे, डेट नहीं दी है तो। बोलते हैं बिगिनिंग ऑफ ईच मंथ तो 6.5 महीना लेंगे, एंड ऑफ ईच मंथ तो 5.5 लेंगे। बिगिनिंग ऑफ क्वार्टर बोला है, एवरी क्वार्टर में ड्राइंग कर रहे हैं, बिगिनिंग ऑफ क्वार्टर बोला है तो 7.5 लेंगे, एंड ऑफ the quarter बोला है तो 4.5 लेंगे। ये 4-5 बातें याद कर लेनी है आपको। ठीक है, यहाँ लिखी है एकदम डिटेल में, एकदम डिटेल में यहाँ लिखा है। वैसे ये पैराग्राफ इंपॉर्टेंट मार्क करना है, अगर पेपर डिफिकल्ट बनाना है तो इस पैराग्राफ का इंस्टीट्यूट यूज लेता है क्वेश्चन पेपर में क्वेश्चन ड्राफ्ट करने के लिए। ओके।